Good morning, good afternoon, good evening friends. मेरा नाम है Rohit और आप देख रहे हैं आपका अपना channel English with Rohit. इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं motivational, educational and English learning videos. Friends, अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें ये बताना बिल्कुल न भूलें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो आइए शुरुआत करते हैं।
करते हैं।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है Rohit और आप देख रहे हैं आपका अपना channel English with Rohit और आज हम सीखने वाले हैं present perfect continuous tense. Friends, present perfect continuous tense और प्रेजेंट continuouslearn tense दोनों देखने में एक जैसे हैं। अगर आप दोनों की पहचान की बात करें तो बिल्कुल एक जैसी है, एक छोटा सा डिफरेंस है, आइए देखते हैं हम उसको। प्रेजेंट continuouslearn tense की अगर हम बात करें तो उसकी पहचान होती है रहा है, रही है, रहे हैं, खड़ा है, पड़ा है, बैठा है, ठहरा है, ये हमने सीखा था। लेकिन अगर हम present perfect continuous tense की बात करें तो उसकी भी सेम पहचान होती है, रहा है, रही है, रहे हैं, खड़ा है, पड़ा है, बैठा है, ठहरा है। लेकिन एक जो सबसे बड़ा डिफरेंस है फ्रेंड्स वो है टाइम। लगातार समय का आना जरूरी है इस टेंस में, लगातार समय का आना, जैसे कि सुबह से, शाम से, रात से, जन्म से, मृत्यु से, आदि आदि आदि। <clears throat> Rule की बात करते हैं, subject plus has have plus been plus verb के साथ I N G, object, since, for और टाइम। फ्रेंड्स, ये जो सिंस फॉर है यही आपके समय को दिखाता है कि आपको सुबह से, शाम से, रात से में किसको चूज करना है, सिंस को चूज करना है या फॉर को। अभी हम उसकी बात करेंगे, पहले हम स्ट्रक्चर देख रहे हैं। इस टेंस में हैज have been के साथ वर्ब के साथ I N G का प्रयोग करते हैं और नेगेटिव में हैज have not been का प्रयोग करते हैं और इंटरोगेटिव में हैज have को पहले लगाकर बाद में बीन और I N G लगाते हैं। तो अगर हम पहले सेंटेंस से देखते हैं, एक example लेते हैं, वह सुबह से किताब पढ़ रहा है। फ्रेंड्स, अगर हम इस सेंटेंस में से सुबह से हटा दें तो हमारा सेंटेंस बनेगा वह किताब पढ़ रहा है, जो कि प्रेजेंट continuouslearn tense है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्रेजेंट कंटिन्यूस और present perfect continuous में केवल टाइम का फर्क होता है। तो हम सेंटेंस देखते हैं, वह हमारा सब्जेक्ट है, पढ़ रहा है हमारी वर्ब है और किताब हमारा ऑब्जेक्ट है, और सुबह से हमारा टाइम है जो हमें इस समय की जगह पर रखना है। सेंटेंस बनाते हैं, he has been, ही के साथ हैज का प्रयोग होता है, ये हम present perfect tense में सीख चुके हैं कि ही, she, it, Ram, Sita के साथ हैज का प्रयोग होगा और आई, we, you, दे और प्लूरल नाउन के साथ हैव का प्रयोग होगा। फिर भी मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हिंट दे दिया है। तो अब हम सेंटेंस देखते हैं, he has been reading a book since morning. Friends, हमने यहाँ पर सिंस का प्रयोग क्यों किया?
हमने फोर का प्रयोग क्यों नहीं किया? ये सिंस और फोर ये दोनों दिखाते हैं जो आपके सेंटेंस में से शब्द आता है उसको, जैसे कि सुबह से, शाम से, रात से। इस से को दिखाने के लिए हम सिंस और फोर का प्रयोग करते हैं। तो आइए इसको समझते हैं आसान तरीके से। आपको और कई वीडियोस में बताया गया होगा कि सिंस का प्रयोग हम निश्चित समय के लिए करते हैं और फोर का प्रयोग हम पीरियड ऑफ टाइम के लिए करते हैं। वो बात बिल्कुल सही है, लेकिन कई बार बच्चे फिर भी कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा समय निश्चित होता है और कौन सा समय पीरियड ऑफ टाइम होता है। तो इसके लिए एक छोटा सा तरीका निकाला है हमने। अगर आपको फोर का यूज करना है तो आपको ध्यान रखना है कि आपके सेंटेंस में काउंटेबल यानी कि वन टू थ्री ऐसे वर्ड्स दिखने चाहिए और उसके बाद दिन, महीने, साल, घंटे, मिनट दिखने चाहिए। अगर आपके सेंटेंस में ऐसा दिया गया है कि काउंटिंग दी गई है one two three four five hundred fifty whatever it is, और उसके बाद दिन, महीने, साल, घंटे, मिनट दिए हुए हैं, तो आपको फोर का प्रयोग करना है। अगर आपके सेंटेंस में कई शब्द आया हुआ है, कई दिन, कई महीने, कई साल, कई घंटे, कई मिनट, तो भी आपको फोर का प्रयोग करना है। अब इजी ये बात हो गई, यहां से हो जाएगा आपको कि अगर इसके अलावा आपको कोई भी समय दिया गया है तो आप सिंस का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि सुबह से, शाम से, रात से, दो जनवरी से, सोमवार से, दो बजे से, उन्नीस सौ पचास से, जन्म से, मृत्यु से आदि। तो अगर आप फोर का प्रयोग यूज याद कर लेते हैं तो सिंस का बिल्कुल जरूरत नहीं आपको याद करने की, क्योंकि इसके अपोजिट में आपको सिंस लगाना है। सिर्फ इसे अच्छे से याद कर लेना, ये एक इजी तरीका हो सकता है सिंस फोर को समझने का। आइए बात करते हैं सेंटेंस पे दोबारा। वह सुबह से पत्र लिख रहा है, वह सुबह से किताब पढ़ रहा है, तो पढ़ना हमारी वर्ब हो गई, he has been reading a book since morning. और हमने पिछले कई सेंटेंसेस में सीखा है, टेंसेस में सीखा है कि अगर आपको सेंटेंस को नेगेटिव बनाना है तो केवल नॉट का प्रयोग करना है। तो हमारा नेगेटिव सेंटेंस क्या बनेगा? He has third place पर not, he has not been reading a book since morning, यानी कि बाकी का स्ट्रक्चर आपका सेम रहेगा। I N G के बाद since for time, since for time सब में ऑब्जेक्ट के बाद लगाना है। इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाए तो क्या वाला, जैसे कि क्या वह सुबह से किताब पढ़ रहा है, has he been reading a book since in the morning. क्या वह सुबह से किताब नहीं पढ़ रहा है, has he not been reading a book since in the morning. तो अगर आप ध्यान से देखें तो सिर्फ आपको हैज have been का थोड़ा सा ध्यान रखना है और सिंस फॉर का ध्यान रखना है, अदरवाइज इस टेंस में मुश्किल जैसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे से। हाँ, दूसरी बात, अगर आपको एक बार में समझ नहीं आता है तो आप इसे तीन बार देखें, चार बार देखें, क्योंकि देखने में आपके पैसे नहीं लग रहे हैं। तो आप जब आप इसे तीन चार बार देखेंगे वीडियो को, मेरी गारंटी है कि आप अच्छे से इस टेंस को समझ जाएंगे। Thank you, bye bye. तो दोस्तों सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो से फायदा उठा सकें। और नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, ताकि हम और मेहनत करें और बेटर वीडियोस आपके लिए लाते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई एनर्जी और नए जोश के साथ। Thanks for watching, bye bye.